Madhya Pradesh में टीकाकरण महाअभियान की महासफलता के बाद अब कुछ आरोप प्रत्यारोपों का दौर शुरू हो गया है। आंकड़ों में बाजीगरी की चर्चा हो रही है। हमारे साथ इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं प्रदेश के चिकित्सा स्वास्थ्य मंत्री श्री विश्वास सारंग जी। हम उनसे पूछते हैं, सर, महा उपलब्धि, आंकड़ों की बाजीगरी, आपका क्या कहना है सर?
आंकड़ों की बाजीगरी क्यों करेंगे? सबने देखा, आपने भी देखा ना, घूमे होगे ना आप, जनता नहीं दिखी उस दिन, फिर आप कैसे बोल रहे हो आंकड़ों की बाजीगरी?
जी सर। नहीं सर, जो
जो दूसरे बोल रहे हैं उनको वो झूठ बोल सकते हैं, तो आप स्वर में स्वर क्यों मिला रहे हो उनके?
हम सर में सर नहीं मिला रहे सर, हमारा ये है कि जो सरकारी पोर्टल है उस पर।
सरकारी पोर्टल में जो है वो यथार्थ है। हमने 16,95,562 लोगों को वैक्सीन लगाया। संडे को हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम नहीं होता, ट्यूसडे को हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम नहीं होता, मंडे को हमने 16 लाख लोगों को वैक्सीन लगाई। जो आप आंकड़े बता रहे हैं संडे के, वो प्राइवेट सेक्टर के हैं। जो आप ट्यूसडे के आंकड़े बता रहे हैं वो प्राइवेट सेक्टर के हैं। कमलनाथ जी, जयराम रमेश, चिदम्बरम जी, मैं मानता था कि ये पढ़े लिखे हैं, पर आज वो भ्रम टूट गया। बिना जानकारी के, बिना किसी यथार्थ के, बिना किसी आंकड़े के वो ज़बरदस्ती ट्वीट कर रहे हैं। कमलनाथ जी कहते हैं मैं 40 साल से मध्य प्रदेश को जानता हूं, उनको यही नहीं मालूम कि जनवरी से जो वैक्सीनेशन अभियान शुरू हुआ उसमें एक दिन भी कभी भी संडे या मंगलवार को वैक्सीन नहीं लगाई गई कोरोना की। वो बिना बात के, बिना तथ्यों के ट्वीट कर रहे हैं। इससे ज़्यादा शर्मनाक कुछ हो नहीं सकता। हमने जनता की जान बचाने का यदि रिकॉर्ड बनाया वैक्सीनेशन के माध्यम से, तो उनके पेट में इसलिए दर्द हो रहा है कि कमलनाथ जी के आंकड़े में या कमलनाथ जी के हिस्से में मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार का रिकॉर्ड है, इसलिए वो इस तरह की बातें कर रहे हैं।
सर एक सवाल और, मैं इन आंकड़ों को लेकर के एक सवाल और करूंगा कि 13 से 17 जून के बीच में प्रदेश में रोज करीब 2,27,000 लोगों को टीके लगाए गए और 17 से 20 के बीच में प्रतिदिन वो आंकड़ा कम होकर के करीब 5,000 एवरेज रह गया।
फिर मैं आपसे बोल रहा हूँ, आप जरा दिनांक नहीं डे देखिए, कौन कौन सा दिन है वो। मध्य प्रदेश में सोमवार, बुधवार, गुरुवार और शनिवार को कोविड के वैक्सीन लगाए जाते हैं। आप जिन दिनों की बात कर रहे हैं उसमें कोविड के वैक्सीन नहीं लगाए जाते। आज सुबह से अभी तक लगभग 5 लाख लोगों को वैक्सीन लग चुका है मध्य प्रदेश में।
जी सर, thank you.